भोजपुरी इंडस्ट्री इतनी गंदी इंडस्ट्री है कि इस इंडस्ट्री के कलाकार को मंच पर एक दूसरे कलाकार का सम्मान करना नहीं आता। इस इंडस्ट्री के कलाकार को इतनी तमीज नहीं है कि कैसे मंच से एक दूसरे का सहयोग करते हैं। भोजपुरी इंडस्ट्री का स्तर इतना गिर चुका है कि मुझे ये कहने में कोई शर्म नहीं है कि इस इंडस्ट्री के कलाकार सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। इस इंडस्ट्री में एकता नहीं है, यहाँ कोई एक दूसरे की काम की तारीफ नहीं करता, कोई यहाँ एक दूसरे को प्रमोट नहीं करना चाहता। यहाँ आपस में ही कलाकार को एक दूसरे से इतनी दिक्कत है कि कोई नहीं चाहता कि कोई हमसे आगे बढ़े, कोई नहीं चाहता कि मेरे अलावा किसी का नाम हो, मेरे अलावा किसी के गाने मार्केट में बजे, मेरे अलावा किसी के गाने पर रील बने। यहाँ सब इसी कोशिश में लगे रहते हैं कि कैसे किसी को नीचा दिखाया जा सकता है, कब किसी का आपत्तिजनक वीडियो वायरल किया जा सकता है, कब किसी का कॉल रिकॉर्डिंग वायरल करके बदनाम किया जा सकता है। और बात जब मीडिया में आने की होती है तो ये सारे के सारे कलाकार मीडिया में आकर भोजपुरी इंडस्ट्री को अपना परिवार कहने का एक झूठा दिखावा करते हैं, एक दूसरे के काम का सराहना करने लगते हैं। लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री का घिनौना सच जानकर आप भी इस इंडस्ट्री से नफरत करने लगेंगे। बात चाहे पवन सिंह की हो या खेसारी लाल यादव की हो, राकेश मिश्रा की हो या टुनटुन यादव की हो, ये सब के सब मंच से एक दूसरे को अपमानित करते हैं, एक दूसरे को जलील करते हैं, आपस में ही एक दूसरे को नीचा दिखाते हैं और एक दूसरे को टारगेट करते हैं। और दिन रात अपने गाने, अपने फिल्म, अपना लुक, अपनी बॉडी, अपनी कला, अपनी गायकी, अपनी एक्टिंग की तारीफ करने में, महिमा मंडन करने में लगे रहते। और यही सब कारण है जो आज भी लोग भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए काफी नेगेटिव रहते हैं और इस इंडस्ट्री को भला बुरा कहते हैं। बाकी आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे गायक राकेश मिश्रा ने भरे मंच से पवन सिंह के गाने का दो लाइन गाने से मना कर दिया। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta junction. भोजपुरी सिंगर Rakesh Mishra को अपने गायकी का, अपनी कला का इतना घमंड हो चुका है कि वो भरे मंच से भोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार, पावर स्टार, मां सरस्वती के वरदपुत्र, आवाज के बादशाह, सुरों के सम्राट, वॉइस किंग, हिस्ट्री मेकर कहे जाने वाले पवन सिंह के गाने का दो लाइन गाने से भरी मंच से मना कर देते हैं। और तब से लोग राकेश मिश्रा को खूब गाली दे रहे हैं। सोशल मीडिया पर यह भी चर्चा चल रही है कि राकेश मिश्रा एक घमंडी कलाकार हैं, उनके अंदर घमंड इतना कूट कूट कर भरा है कि वो पावर स्टार पवन सिंह का गाना नहीं गाते हैं। लेकिन राकेश मिश्रा ये भूल गए हैं कि पवन सिंह ने राकेश मिश्रा के अब तक के करियर का सबसे हिट गाना राजा तनी जाई ना बहरिया को बनाने में मदद किया था। और आपको बता दें कि तीन साल पहले आए राकेश मिश्रा के इस गाने पर 500 मिलियन से ज्यादा व्यूज है और उसी पवन सिंह के गाने का दो लाइन गाने से राकेश मिश्रा मना कर देते हैं और एक बार भी नहीं सोचते हैं। दरअसल हुआ ये था कि भोजपुरी सिंगर अनुपमा यादव, राकेश मिश्रा, गोलू राजा, कल्लू, निशा पांडे, छोटू छलिया, ये सारे के सारे कलाकार हाल ही में एक स्टेज शो में गए हुए थे, जहां अनुपमा यादव पवन सिंह का गाना पियर फराक वाली गा रही होती हैं।
और सिंगर निशा पांडे उनका साथ देती हैं। अनुपमा इस गाने का अपना लाइन तो गा लेती हैं, उसके बाद अनुपमा और निशा पांडे पवन सिंह के लाइन को भी गाने लगती हैं। तब तक बीच में ही मंच पर खड़े छोटू छलिया दोनों सिंगर को रोक देते हैं और कहते हैं कि मर्द वाला लाइन आप लोग मत गाइए। उसके बाद अनुपमा छोटू से कहती हैं कि तब आप मर्द वाली लाइन किसी से गवा दीजिए। उसके बाद छोटू छलिया राकेश मिश्रा से कहते हैं कि आप मर्द नहीं हैं क्या? यानी उनके कहने का मतलब था कि हम लोगों के रहते मर्द वाले लाइन को लड़कियां क्यों गाएंगी, चलिए हम लोग उस लाइन को गा देते हैं जिस गाने को पियर फराक वाली गाने में पवन सिंह ने गाया है। लेकिन राकेश मिश्रा ठहरे घमंडी कलाकार, उनके अंदर घमंड कूट कूट कर भरा है। वो छोटू छलिया से माइक लेकर कहते हैं कि मेरे इतिहास, मेरा इतिहास रहा है कि हम अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस पर जीना हमेशा सीखे हैं। मेरे पास इतना सेल्फ कॉन्फिडेंस है कि मुझे किसी और के गाने की जरूरत नहीं है। मैं अपने बनाए हुए रास्ते पर चलता हूँ, मैं दूसरे के सेल्फ कॉन्फिडेंस पर जीना पसंद नहीं करता हूँ। राकेश मिश्रा मंच से कहते हैं कि मैं अकेला मर्द हूं, मैं जो लेकर आऊंगा दुनिया उसकी बात करेगी, मैं किसी की बात नहीं करूंगा। यानी कुल मिला जुला कर भोजपुरी गायक राकेश मिश्रा जो कि एक नंबर के घमंडी कलाकार है, वो पवन सिंह के गाने का दो लाइन गाने से मना कर देते हैं और राकेश मिश्रा ये सब जानबूझकर पवन सिंह को नीचा दिखाने के लिए करते हैं। वो इन दिनों पवन सिंह और उनकी टीम के लोगों से नाराज चल रहे हैं। ऐसे में उनके कई सारे ऐसे इंटरव्यू और वीडियो सामने आए हैं जिसमें वो पवन सिंह को लेकर उल्टा सीधा बयान दे रहे हैं। वो पवन सिंह को कभी जातिवादी तो कभी उनकी टीम के लोगों को आंडू पांडू बोल रहे हैं। लेकिन राकेश मिश्रा ये भूल जाते हैं कि उनको पवन सिंह बनने में सात जन्म लेना पड़ेगा, वो तब भी कभी पवन सिंह नहीं बन पाएंगे। वो भूल जाते हैं कि उनके अब तक के करियर का मात्र एक गाना ऐसा है जिस पर 500 मिलियन से ज्यादा व्यूज है, लेकिन पवन सिंह के ऐसे कई गाने हैं, लेकिन तब भी पवन सिंह को जरा भी घमंड नहीं है। राकेश मिश्रा तो एक कलाकार होने के नाते उनको ये सोचना चाहिए था कि गाना किसी का भी हो, लेकिन अगर उनको गाने के लिए कहा गया है तो वो सारे विवादों को भूलकर गाना गाकर अनुपमा यादव और निशा पांडे का साथ दे देते, तब शायद हम ये वीडियो नहीं बनाते, लेकिन उनको तो ये सब नहीं करना था। खैर, भोजपुरी का कोई भी कलाकार हो, जब आप मंच पर जाते हैं तो आपको भूल जाना चाहिए कि आप किस जात के हैं, किस धर्म के हैं। मंच पर चढ़ने के बाद आपको अपना सारा विवाद भूल जाना चाहिए। आपको सोचना चाहिए कि बात जहां एकता की हो, बात जहां गीत संगीत कला की हो, बात अपनी भाषा अपने इंडस्ट्री की हो, वहां सबको एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए और सबको सबका साथ देना चाहिए। बाकी आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।